हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं कृतिका पांडे और आज मैं आपको बताऊंगी Tally ERP 9 में किसी भी कंपनी में पासवर्ड कैसे लगाते हैं। तो इसमें हम लोग तीन चीजें आज जानने वाले हैं। एक तो किसी भी कंपनी में पासवर्ड कैसे लगाते हैं, दूसरा किसी भी कंपनी का पासवर्ड कैसे चेंज करते हैं और तीसरा किसी भी कंपनी का पासवर्ड कैसे डिलीट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आगे आने वाले वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कंपनी में आप दो तरीके से पासवर्ड लगा सकते हैं। एक तो जब आप कंपनी क्रिएट कर रहे हैं तब आप पासवर्ड लगा सकते हैं, दूसरा आप क्रिएट करने के बाद भी उसमें पासवर्ड लगा सकते हैं। तो हम सबसे पहले ये ये देखेंगे कि कंपनी क्रिएट करते टाइम हम उसमें पासवर्ड कैसे लगाएं। तो हम आप देख रहे हैं मैं कंपनी इन्फो पे हूँ, यहाँ से हम क्रिएट कंपनी पर क्लिक करेंगे। क्रिएट कंपनी पर जब हम क्लिक करेंगे तो हम यहाँ से कंपनी का अपना कुछ नाम दे देंगे। और अब मैं आपको बताऊंगी कि सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद में आपको इधर आना है सिक्योरिटी कंट्रोल में Tally Vault Password पर। तो यहाँ से आप अपनी कंपनी में पासवर्ड दे सकते हैं। कंपनी में पासवर्ड देने का ये फायदा होता है कि फिर आपकी कंपनी का डेटा कभी भी कोई आपकी मर्जी के बिना नहीं देख पाएगा। आपकी कंपनी तभी ओपन हुआ करेगी जब आप उसमें पासवर्ड एंटर करेंगे और आपकी कंपनी को कोई भी बैकअप नहीं ले सकता है, रिस्टोर नहीं कर सकता है जब तक कि उसमें पासवर्ड ना दिया जाए। ठीक है, तो यहाँ से जैसे मैंने कोई पासवर्ड एंटर कर दिया है, इसके बाद इसी पासवर्ड को हम रिपीट करेंगे और फिर हमें इसे एंटर करके सेव कर देंगे। अब आप देखेंगे कि ये कंपनी तभी ओपन होगी जब इसमें हम वो दिया हुआ पासवर्ड एंटर करेंगे। ठीक है, जैसे हमने पासवर्ड एंटर किया तो आपने देखा कि इस पे पासवर्ड लग चुका है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कंपनी इन्फो में जाएंगे और हम कंपनी सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि जिन भी कंपनीज के ऊपर पासवर्ड लगा होता है उन पर कंपनी का नाम नहीं दिखाई देता है, उसमें इस तरीके से कुछ डॉट डॉट बन के आते हैं और कंपनी का करंट पीरियड भी नहीं दिखता है। बाकी जिन कंपनी पे पासवर्ड नहीं लिखा होता उनका क्लियरली नाम दिखाई देता है। तो जैसे हमने यहाँ से टैली वाउचर वाली कंपनी ओपन की है और जो हमारी कंपनी पहले से ओपन है उसे जो पासवर्ड वाली है उसे हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं। अब देखना आप इस कंपनी को जब भी हम कभी ओपन किया करेंगे एबीसी वाली कंपनी को, तो आप देखेंगे कि हमेशा इस पे पहले पासवर्ड मांगेगा। तो हमने यहाँ से पासवर्ड जब दिया है तभी ये कंपनी ओपन होगी। तो इस तरीके से आप साथ में पासवर्ड दे सकते हैं। और अब बात, बात ये करते हैं कि कंपनी क्रिएट करने के बाद में उसमें पासवर्ड कैसे लगाएं। इस कंपनी को हम लोग सेट कर देंगे एबीसी वाली को और यहाँ से हमारी जो टैली वाउचर वाली कंपनी है वो आप देख सकते हैं कि उसमें भी कोई भी पासवर्ड नहीं लगा हुआ है। अब हम इस कंपनी पर पासवर्ड लगाना सीखेंगे कंपनी क्रिएट करने के बाद में। आपको इसी तरीके से ऑल्ट एफ थ्री प्रेस करके कंपनी इन्फो पर आना है और यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा change Tally Vault का। आपको change Tally Vault पर क्लिक करना है और इसके बाद में आपको अपनी कंपनी का नाम यहाँ पर लेना है और आपको यहाँ से अपना नया पासवर्ड बना लेना है। क्योंकि अभी इस कंपनी पर कोई भी पासवर्ड नहीं लगा है तो आपको बस सीधा एक नया पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर एक पासवर्ड एंटर किया है, उसी को हम यहाँ से रिपीट करेंगे। रिपीट करने के बाद आपको एंटर करके इसे सेव कर देना है। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी भी कंपनी में पासवर्ड लगाया करेंगे तो हमेशा उसकी एक आपकी नई कंपनी बनके तैयार हो जाया करेगी। मतलब जब पासवर्ड लग जाएगा तो पासवर्ड लगी हुई एक नई कंपनी क्रिएट हो जाएगी जिसमें आपका सेम वही आपको डेटा मिलेगा। तो हर बार आप अपनी पुरानी वाली कंपनी को जिस पर पासवर्ड नहीं लगा था उसे आप डिलीट कर सकते हैं। जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक कंपनी नई क्रिएट हो चुकी है, क्रिएटेड न्यू कंपनी, जिसमें यहाँ पर नाम तो नहीं लिख के आएगा क्योंकि इस कंपनी में पासवर्ड लगा हुआ है, तो उसका नंबर लिख के आएगा वन ट्रिपल जीरो टू। तो इसका मतलब ये होता है कि जो हमारी कंपनी पहले थी टैली वाउचर्स के नाम से, उस पर पासवर्ड नहीं है, पर जो हमारी नई कंपनी क्रिएट हुई है उस पर पासवर्ड है। तो हम एक काम करते हैं, एफ वन प्रेस करके कंपनी को शट कर देते हैं, ठीक है। एक second, alt F one press करके हम कंपनी को शट कर देते हैं और कंपनी शट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कंपनी ओपन करके जिस पर हमने पासवर्ड दिया है। तो हम आएंगे सेलेक्ट कंपनी पर और अब आप यहाँ से देखेंगे कि देखिए हमारे यहाँ पर टैली वाउचर्स की दो कंपनी बन चुकी हैं। एक तो पहली वाली टैली वाउचर है जिस पर हम एंटर करेंगे तो वो बिना पासवर्ड के ओपन होगी, और दूसरी एक और हमारी टैली वाउचर के नाम से कंपनी है जिसका नंबर था वन ट्रिपल जीरो टू, ठीक है। इसका भी नाम टैली वाउचर्स ही होगा, पर ये हमारी अपडेटेड कंपनी है और जितना डेटा हमारा पहली वाली कंपनी में था वो सब आपको इसमें मिल जाएगा। तो आप हर बार ये अपनी पुरानी वाली कंपनी को डिलीट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले के ट्यूटोरियल में कंपनी डिलीट करना बताया है। जैसे इस हम जब टैली वाउचर वाली कंपनी को ओपन करते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें पासवर्ड मांग रहा है। पासवर्ड हम एंटर तो आप देखेंगे कि हमारी टैली वाउचर की कंपनी ओपन हो चुकी है। अब हम एक काम करते हैं, ऑल्ट एफ वन प्रेस करके, ऑल्ट एफ वन प्रेस करके जो हमारी टैली वाउचर वाली कंपनी उसको बंद कर दिया है और सिर्फ हम पासवर्ड वाली कंपनी को ओपन कर लेते हैं। इसे पासवर्ड यहाँ से एंटर किया और आपने देखा कि टैली वाउचर वाली कंपनी हमारी ओपन हो गई। पुरानी कंपनी को डिलीट करने के लिए अल्टर पे आप जाएंगे। सबसे पहले आपको वो कंपनी अपनी सेलेक्ट कर लेनी होगी, पुरानी वाली जो आपको डिलीट करनी है, तो उसे मिलेंगे। अच्छा, हमारी एक साथ टैली वाउचर की दो कंपनी ओपन नहीं हो सकती हैं, तो एक कंपनी को पहले हमें शट करना पड़ेगा, इसे हम शट कर देंगे। इसके बाद हम अपनी पुरानी वाली कंपनी को पहले यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में हम अल्टर पर जाएंगे और यहाँ से ऑल्ट के साथ डी, ऑल्ट के साथ डी प्रेस करने से डिलीट का ऑप्शन आए और आपको इसे एंटर करके डिलीट कर देना है। तो अब आप देखेंगे जो हमारी टैली वाउचर वाली पासवर्ड वाली कंपनी थी सिर्फ हमारी वही यहाँ पर है। तो यहाँ पर हमने देखा कि हम अपनी कंपनी में कैसे पासवर्ड लगा सकते हैं और हर बार जब पासवर्ड देते हैं या चेंज करते हैं तो एक नई कंपनी तैयार होती है। तो इसका पासवर्ड चेंज करना सीखेंगे। तो पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको वापस alt plus F three press करना है और आपको आना है change tally vault. Change tally vault पर जब आप एंटर करेंगे तो यहाँ से आपकी कंपनी का नाम देना है, फिर आपको यहाँ से करंट पासवर्ड देना है जो अभी लगा हुआ है। तो वो पासवर्ड हमने एंटर किया जो अभी लगा हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ से न्यू पासवर्ड देना है। तो आप यहाँ से अपना कोई भी नया पासवर्ड एंटर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने थ्री डिजिट का पासवर्ड दिया है, एंटर करके फिर उसी नए पासवर्ड को आपको रिपीट कर देना है और आपको इसे सेव कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप सेव करेंगे तो आप देखेंगे फिर से बता रहा है क्रिएटेड न्यू कंपनी, वो उसका नंबर क्या है टेन थाउजेंड वन फोर टाइम जीरो। तो इसका मतलब हमारी जो हमने पासवर्ड चेंज किया उसके फिर एक नई कंपनी बन के तैयार हो गई। इसका मतलब अब हम अपनी पुरानी वाली कंपनी जो अभी हमने पासवर्ड जिसमें दिया था उसे हम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम कर, क्या करेंगे कि हम पहले यहाँ से अल्टर पर जाएंगे और हमारी जो ये वन जीरो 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 टू वाली पहले कंपनी थी उसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हम आएंगे सेलेक्ट कंपनी पर, जो अभी हमारी कंपनी बन के तैयार हुई है वन फोर टाइम जीरो, इसे एंटर करेंगे ना, नया वाला अब हम पासवर्ड देंगे तो आप देखेंगे कि टैली वाउचर वाली अब हमारी नई कंपनी यहाँ पर ओपन हो गई है। तो इस तरीके से आप टैली में पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। और अब लास्ट बचता है कि पासवर्ड कैसे हम हटाएंगे। तो पासवर्ड डिलीट कैसे करेंगे, इसके लिए आपको वापस कंपनी इन्फो पर ही रहना है और कंपनी इन्फो में ही आपको चेंज टैली वॉल्ट पर जाना है और चेंज टैली वॉल्ट में कंपनी चूज करेंगे आप। फिर आप यहाँ से अपना करंट पासवर्ड एंटर करेंगे। उसके बाद जब न्यू पासवर्ड और रिपीट न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आएगा तो आप यहाँ से कोई भी पासवर्ड एंटर नहीं करेंगे। आप न्यू पासवर्ड को भी ब्लैंक, ठीक है। और जैसे ही देखना आप इसे ब्लैंक करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिख के आएगा making the new password blank will remove the encryption from your data. तो जब अगर हम इसमें पासवर्ड नहीं देंगे तो जो इंक्रिप्शन लगा है वो हट जाएगा, ठीक है। तो इसे हम ब्लैंक ही छोड़ देंगे और रिपीट न्यू पासवर्ड को भी हम ब्लैंक छोड़ देंगे। इसे हम ब्लैंक छोड़ेंगे तो वापस हमारी एक नई कंपनी बनके तैयार हो जाएगी क्योंकि हमने पासवर्ड हटाया है। तो वन जीरो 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 टू से फिर से हमारी कंपनी क्रिएट हो गई है जिसमें हमारा पासवर्ड नहीं लगा है। तो एंटर कर लेते हैं और पहले ये जो हमारी पासवर्ड वाली कंपनी है इसको हम अल्टर पे जाके डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो आप टैली का कंपनी का नंबर याद रखिएगा, इसे हम डिलीट करेंगे ऑल्ट डी से, ठीक है। अब हम अपनी जो कंपनी अभी हमारी क्रिएट हुई है वन जीरो जीरो टू से, उसे हम अपना यहाँ से एंटर करके ओपन करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें इस बार पासवर्ड नहीं मांगा है। इस तरीके से आप अपनी टैली की कंपनी में पासवर्ड लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज आप हमसे कमेंट करके जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम लोग मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Till then keep learning and exploring. Have a nice day. Thanks for watching.